मेरा नाम गौरी प्रिया माइलवरपू है। मैं एक क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट हूँ। मुझे 11 इयर्स एक्सपीरियंस है न्यूट्रिशन फील्ड में। जनरली बहुत सारे लोग डायबिटीज़ के बारे में पूछते रहते हैं। डायबिटीज़ है तो पहले क्या करते हैं, शुगर पूरा बंद कर देते हैं शुगर आ, लेकिन उसके अलावा क्या क्या लेते हैं, ब्राउन शुगर लेते हैं, हनी लेते हैं और आ, बहुत सारे शुगर जो सप्लीमेंट्स रहते हैं वो आ, लेते रहे। लेकिन ये सप्लीमेंट्स में भी ये शुगर के अलावा जो हमारे हमको बाहर मार्केट में मिलते हैं उनमें भी बहुत सारा शुगर रहता है। तो जो भी हमको शुगर के ऑल्टरनेटिव्स मिलते हैं वो उसमें हमको शुगर ज़्यादा मिलता है। आपको पहले वो शुगर सप्लीमेंट्स जो है उसके पीछे देखना है कितना शुगर है, कितना सुक्रोज है, ऐसा अगर आप देखें तो आपको पता चल जाएगा। इसीलिए जो भी ये शुगर ऑल्टरनेटिव्स है वो यूज़ करना बंद कीजिए। आप अच्छा नेचुरल वे में शुगर आप यूज़ करो, नहीं तो शुगर पूरा अगर आप बंद करें तो वैसे ही आपको you know हज़म होना है और वैसे ही आपको खाना खाना है, उसके हिसाब से ही आपको अच्छा शुगर कंट्रोल मिलता है। सिर्फ शुगर से ही नहीं, आप जितना भी खाना आप खा रहे हो वो पूरा बॉडी में शुगर जैसा ही कन्वर्ट करते ही एनर्जी बन जाता है बॉडी में। इसीलिए जो भी आप खा रहे उसमें पूरा आपको अच्छी तरह फाइबर आपको मिलाना है। फाइबर जब आप मिलाते हैं आपके खाने में, जैसे कि अगर आप चावल खा रहे हो, चावल वाइट राइस नहीं ब्राउन राइस खाओ, उसमें भी थोड़ा फाइबर मिल जाता है। अगर आप वीट गेहूं के आटा खा रहे हो, उसमें थोड़ा ज्वार मिक्स कर दो, उसमें थोड़ा रागी मिक्स कर दो, उसमें भी और थोड़ा फाइबर ऐड हो जाता है। वैसा आप दाल, आप जो भी है वेजिटेबल्स है, उसमें भी थोड़ा ज़्यादा फाइबर रहने वाली वेजिटेबल्स आप ऐड कर दो, लाइक बीन्स है, अभी कैरेट जो है आप बिना कुक करे आप खाओ, उससे आपको फाइबर थोड़ा ज़्यादा मिलता है। वैसा अगर आप इंक्लूड करें तो पूरे दिन का आप अच्छा फाइबर अगर इंक्लूड करें तो शुगर लेवल कंट्रोल करना बहुत इजी हो जाता है। शुगर लेवल कंट्रोल करना इतना आ, आसान है जब आप थोड़ा सोच के समझ के आपका प्लेट जो है, जो भी आप खा रहे हो उसमें कंपलसरीली आपको प्रोटीन रहना है, वेजिटेबल रहना है और सैलड रहना है। वैसे अगर आप जब भी मील खा रहे हो ऐसा काउंट करके अगर आप खाते हो तो ऐसे ही नॉर्मली ही आपका शुगर लेवल भी कंट्रोल हो जाता है। जिसका शुगर लेवल बहुत ज़्यादा है तो उन लोगों का जो आप मेडिसिन ले रहे हो या इंसुलिन पे भी अगर आप हो तो कंपलसरीली आपको एक डाइटिशियन से मिलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे ही आपका कितना कार्बोहाइड्रेट्स आप खा रहे हो, कितना इंसुलिन आपको मिल रहा है, उसके हिसाब से काउंट करके आपका डाइट बनाते हैं। उसके हिसाब से अगर आप खाते हो तभी आपका अच्छा रहता है और शुगर लेवल भी मेंटेन होता है।
अगर जो भी आप कम खा रहे हो, या बहुत सारे लोग क्या करते हैं, मैं तीन रोटी खा रहा हूँ तो शुगर है इसीलिए दो आ, मैंने आ, कर दिया है, लेकिन अगर आप एक कम कर रहे हो तो बाकी का बैलेंस करना है, तो क्या ज़्यादा ले रहे हो आप वो देखना पड़ता है। तो इसीलिए अच्छा बैलेंस डाइट अगर आप खाते हो तभी आपका शुगर लेवल नॉर्मल होता है। और सिर्फ शुगर का ही नहीं, जो भी ब्राउन शुगर है, जो भी हानि है, ये भी आपको, ये सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स बोलते हैं इनको, ये भी आपको नहीं खाना होगा। क्या अच्छा खाना होगा? अच्छा फ्रूट्स खाओ, वो नेचुरल है ना, नेचुरल शुगर से कुछ हार्म नहीं होगा। कितना खाना है वो इम्पॉर्टेंट है। एक कप ग्रेप्स खाओ आप, एप्पल खा रहे हो मीडियम साइज एप्पल खाओ, वैसा आपको अगर आप अच्छा you know जो भी आप खा रहे हो वैसा आप काउंट करके खाए तो भी बहुत अच्छा रहता है। तो टाइमिंग कितना आप दे रहे हो वो इम्पॉर्टेंट है। टू टू आवर्स गैप दो, थ्री थ्री आवर्स गैप दो, पर इमीडिएटली एक ही टाइम पे पूरा खाना, पूरा पूरा खाना बोले तो जो भी इवनिंग स्नैक्स है, बहुत डीप फ्राई खा लिए, उसके बाद फ्रूट खा लिए, उसके बाद नट्स, सब एक ही टाइम पे, टाइम है बोल के सब खा लेते, वैसा नहीं करना है। सिर्फ एक ही टाइम पे एक ही खाना खाना है। थोड़ा देर के बाद नट्स ले सकते हो, थोड़ा देर के बाद ड्राई फ्रूट्स ले सकते हो, वैसा भी खाना होगा। हरा भाजी ज़्यादा खाना है क्योंकि हरा भाजी में भी आपको फाइबर ज़्यादा मिलती है और उसमें आयरन है, कैल्शियम है, बहुत सारे विटामिन एंड मिनरल्स है, बी सिक्स है, तो इसीलिए हरा भाजी भी आप ज़्यादा खाओ। कंपलसरीली अगर आपको आयरन थोड़ा कम है या आप सैलड ज़्यादा नहीं खा पा रहे हो तो ऐसा हरा भाजी खा सकते हो। अच्छा पालक पनीर की तरह भी खा सकते हो, नहीं तो बिना ग्राइंड करे आप सिर्फ चॉप करके एक अच्छा वेजिटेबल करी बनाते हो ना, वैसे करी बना के भी खा सकते हो। ऐसा भाजी खाए तो भी आपको फाइबर अच्छी तरह मिलता है और बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भी मिलता है। तो ऐसा फाइबर खाने से सिर्फ डायबिटीज़ कंट्रोल ही नहीं, आपको जो भी आप खाना खाते हो अच्छा फिलिंग भी रहता है आपको। जनरली फाइबर हम बोलते हैं कि अच्छा फाइबर खाए तो थोड़ा डाइजेशन प्रॉब्लम भी कम हो जाता है, यस वो सही है। तो फाइबर खाए तो थोड़ा मोशन अच्छा नहीं आएगा, वो गलत है, क्योंकि फाइबर जब भी आप ज़्यादा खा रहे हो तब पानी का इंटेक भी थोड़ा ज़्यादा करना होगा। जब भी आप पानी अच्छा लेते हो तब जो भी फाइबर आप खा रहे हो वो भी हजम होता है, वो भी डाइजेस्ट होता है अच्छी तरह, मोशन भी अच्छी तरह पास करते हो, कुछ मोशन का प्रॉब्लम भी नहीं होगा बाद में। तो इसीलिए फाइबर खाने से इतने सारे पॉजिटिव्स हैं। और न्यूट्रिशन अब्जॉर्प्शन में जनरली बहुत सारे लोग बोलते हैं ज़्यादा फाइबर भी नहीं खाना। हाँ, जितना भी फूड, जो भी फूड हमको अवेलेबल है, सब फूड हमको जितना खाना है उतना ही खाना है। ज़्यादा अगर आप खाए तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाता है। इसलिए डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, हमारा बॉडी है वो टेक केयर करेगी। सिर्फ आपको आ, क्या ध्यान में रखना है बोले तो शुगर्स क्वांटिटी, टाइमिंग, बस ये तीन चीज़ें आप ध्यान में रखो, सब अच्छी तरह हो जाता है। मैदा के चीज़ें जो भी सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स है, ये क्या करते हैं, खाने जब आप खाते हो वैसे चीज़ें बॉडी में इमीडिएटली ब्लड फ्लो, ब्लड शुगर आ जाता है। तो वैसा नहीं, अगर आप गेहूं के आटा खाते हो या आप मिलेट्स ज़्यादा इंक्लूड करो, क्योंकि अभी रिसर्च क्या बोलती है, मिलेट्स बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट देती है स्पेशली डायबिटिक्स में। कौन से मिलेट्स खा सकते हो आप? अगर आप दलिया उपमा खा रहे हो, उसके अलावा आप अच्छी तरह लिटिल मिलेट उपमा खा सकते हो, वो भी थोड़ा दलिया की तरह ही रहता है, सेम टेस्ट थोड़ा अलग रहता है, बस सेम सॉफ्ट बना सकते हो, अच्छा वेजिटेबल्स डाल के खा सकते हो, तो अच्छा वेजिटेबल्स मिला सकते हो, पूरा जो भी आप दलिया उपमा जैसे बनाते हो वैसे ही खाना होगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये ज्वार के आटा मिक्स करना, रागी के आटा मिक्स करना, बार्ली आटा मिक्स करना, और बार्ली भी अच्छी तरह मिलता है, वो भी उपमा की तरह बना के रात में डिनर में भी खा सकते हो। पूरा जो भी आप दो रोटी से आपको अगर आपका स्टमक नहीं फील हो रहा तो ऐसा बार्ली के उपमा या आप ये लिटिल मिलेट का उपमा अगर आप खाते हो तो उसमें जो भी न्यूट्रिएंट्स है उसके वजह से आपको अच्छी तरह फिलिंग भी मिलता है। तो आप अच्छा सो सकते हो, अच्छा डाइजेस्ट हो जाएगा, शुगर कंट्रोल हो जाएगा। पहले जो भी शुगर कंट्रोल हो गया तो बाकी के पूरे ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाता है। तो इसीलिए अच्छी तरह आप फाइबर इंक्लूड करो, मिलेट्स इंक्लूड करो आपके डाइट में, सब अच्छा हो जाता है। Thank you.